जी नमस्कार, मैं डॉक्टर पंकज कुमार पांडे deep shresth official पर virasat सीरियल के माध्यम से आज Gaya, जो बिहार का अद्भुत virasat क्षेत्र है, वर्तमान समय जो श्राद्ध का काल चल रहा है, इसमें Gaya की जो भूमिका है, Gaya आ, मंदिर की जो प्रधानता है, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। अर्चितानाम मूर्तानाम पितृनाम दीप्त तेजसाम नमस्यामि सदाम तेसाम ध्यानिनाम दिव्य चक्षुषा। जो समस्त लोगों द्वारा पूजित, अत्यंत ही तेजस्वी, ध्यानी एवं दिव्य दृष्टि से संपन्न है, वैसे अपने पितरों को मैं सादर नमन, वंदन और प्रणाम करता हूँ। जहाँ तक virasat के रूप में Gaya जी की चर्चा है तो वायु पुराण में बहुत स्पष्ट इस बात का उल्लेख आया है कि सृष्टि के रचयिता, सृष्टि के निर्माण काल में एक अद्भुत विशाल काय गए सुर नामक बालक को जन्म दिया को जन्म दिया था। गैसुर प्रेत योनि में, असुर योनि में रहते हुए भी बहुत ही विद्वान और विष्णु भक्त था। बाल्यकाल में ही शुक्राचार्य जी से धर्म शिक्षा, शास्त्र की शिक्षा, माया की शिक्षा लेकर के प्रवीण कोलाहल पर्वत पर सांस को रोककर कई वर्षों तक गैसुर ने भगवान विष्णु की आराधना पूजन की। उसकी आराधना से, उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर स्वयं श्री हरि ने वरदान मांगने को कहा। गयासुर ने, जो बिल्कुल ही भगवान विष्णु का भक्त था, उसने एक अद्भुत वर मांगा कि हे प्रभु, जितने भी प्राणी मेरे दर्शन को आते हैं, जो मुझे स्पर्श करते हैं और जो मेरा दर्शन करके जाते हैं, ये सभी दर्शनोपरांत, स्पर्शोपरांत और पूजनोपरांत उनका मोक्ष हो जाए और वो आपके श्री चरणों में स्थान ले। भगवान श्री हरि ने तथास्तु कह दिया, कह तो दिया, लेकिन एकाएक जो है ब्रह्मलोक में ऐसे लोगों की भी भीड़ बढ़ने लग गई जो दुष्कर्मी थे, जिनको वहां नहीं जाना था, और ब्रह्मलोक धीरे धीरे भरने लग गया। सारे लोगों के, सारे देवताओं के बीच में अब इस बात की चर्चा होने लगी और एक तरीके से भगदड़ सा मच गया, कोई जगह नहीं बची थी। सभी देवता एकत्रित होकर के भगवान ब्रह्मा के पास में गए और शिव जी को लेकर ये लोग भगवान विष्णु के शरण में गए और उन्होंने अपनी बातों को रखा कि हे प्रभु, आपके आशीर्वाद से ये पूरा विष्णु लोक भरता चला जा रहा है, अब अपने पास कोई जगह नहीं बची।
भगवान श्री हरि ध्यान मग्न में होकर करके मंद मंद मुस्कुराए और उन्होंने इस बात को, परिस्थितियों को समझा। लेकिन एक शब्द उन्होंने अवश्य कहा कि धर्म भीरु गयासुर को मेरा आशीर्वाद तो प्राप्त है ही है, लेकिन आप लोग उसके पास जाएं और करबद्ध प्रार्थना करें कि लोकोपचार के लिए, जन समुदाय के हित के लिए और धर्म कार्य हेतु आपके शरीर पर यज्ञ करने का निर्देश भगवान श्री हरि ने दिया है। ब्रह्मा जी के सहित संपूर्ण देवता गयासुर के पास जाते हैं और गयासुर से प्रार्थना करते हैं कि लोगों के हित के लिए, मोक्ष के लिए और बहुत बड़े अनुष्ठान की पूर्णता के लिए आपके शरीर पर यज्ञ अनुष्ठान आदि होने हैं। देखें, एक धर्मभीरु विष्णु भक्त जिसने अपने प्राण की याचना नहीं की, उन्होंने जन कल्याणार्थ गयासुर ने आदेश दे दिया कि आप, आप मैं सोता हूं और आप लोग हमारे शरीर पर यज्ञ अनुष्ठान करें। यज्ञ अनुष्ठान शुरू होता है। अग्नि में हवन की जब प्रक्रिया हुई तो अग्निदाह से कितना भी बलिष्ठ शरीर था लेकिन वो हिलने लगा। अब हिलने से पूरा यज्ञ अनुष्ठान जो है खंडित न हो जाए, इसके लिए लोगों ने फिर भगवान विष्णु का आवाहन किया। उस समय में धर्मराज की पत्नी का शिलाखंड, जो शिला के रूप में परिवर्तित थी श्राप की वजह से, उसको बहुत जबरदस्त, बहुत विशाल शिलाखंड को गयासुर के सर पर रखा गया। उस शिलाखंड के रखने के बाद भी शरीर शांत नहीं हुआ, हिलता डुलता रहा। फिर लोगों ने आवाहन किया, देवताओं ने आवाहन किया भगवान श्री हरि का। भगवान श्री हरि बहुत विशाल गदा लेकर करके स्वयं आए और गदा सहित गयासुर के शरीर पर विराजमान हुए। भगवान विष्णु के इतना भारी गदा लेने के बाद से भगवान श्री विष्णु को उसी समय से गदालोल भी कहा गया। लेकिन भगवान विष्णु एक बार पुनः बहुत द्रवित हुए और एक बिल्कुल ही निर्दोष व्यक्ति का जान जाते हुए देख कर करके बहुत द्रवित हो गए और भगवान विष्णु ने हाथ जोड़ कर करके क्षमा याचना के साथ में श्री गयासुर को फिर से आवाहन किया कि भक्त, मैं कुछ कह नहीं सकता, मैं बहुत शर्मिंदित हूं, लेकिन अब तुम अंतिम वरदान एक बार फिर हमसे मांग लो।
गयासुर ने कभी भी अपने प्राण रक्षा का वरदान नहीं मांगा। सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय और धर्मवीरु विष्णु भक्त गयासुर ने भगवान श्री हरि से आवाहन किया, प्रार्थना किया कि हे प्रभु, अगर आपकी कृपा मुझ पर बरसती है तो आप एक वरदान दें कि आपके यज्ञ के पश्चात ये पूरा शरीर मेरा एक शिलाखंड के रूप में परिणत हो जाए और आपका चरण पाद चिन्ह हमारे उस शिलाखंड पर रहे। इस यज्ञ में जितने देवी देवता उपस्थित हैं वो सभी देवी देवता जब तक सृष्टि में सूर्य और चांद रहेंगे ब्रह्मांड में, उस समय तक ये सभी देवता इस शिलाखंड में आपके पद चिन्ह के साथ में यहाँ पर विराजमान रहेंगे। जो भी भक्त अपने मृत, मृतकों के लिए, पितरों के लिए यहाँ दर्शन, पूजन, स्पर्श और पिंडदान करेंगे, उनका सीधा मुक्ति हो जाए और आपके श्री श्री चरणों में स्थान मिले और उनका सदगति प्राप्त हो। भगवान श्री हरि ने और सभी देवताओं ने फूल वृष्टि की और आशीर्वाद दिया कि आज से ऐसा ही होगा। उसके बाद से जब तक सृष्टि है, आगे की बातों की बात नहीं कही जा सकती है, लेकिन जब तक एक पितृयोनि के वंशज हैं, यहाँ पे लगातार चलता आ रहा है और आगे भी चलता रहेगा। अभी श्राद्ध का काल चल रहा है। ऐसी स्थिति में जितने भी वंशज हैं, अपने पितरों के नाम से, अपने पितरों पितरों के मृत तिथि पर और तिथि के अलावे कभी-कभी लोग हमसे पूछते हैं कि महाराज जी, वैसे लोग जिनकी तिथि न मालूम वो किस कौन सी तिथि में करेंगे? तो बहुत स्पष्ट चर्चा है गरुड़ पुराण में, विष्णु पुराण में कि स्त्रियों के लिए, माताओं के लिए नवमी तिथि और जिनका कोई तिथि ज्ञात नहीं हो उसको पितृ विसर्जन के दिन, अमावस्या के दिन पितरों का पिंडदान पूजन करना चाहिए। देखिए, ये श्राद्ध का कर्म तो Gaya में है ही है और virasat सीरियल के माध्यम से हम लोग चल रहे हैं। ये बड़े सौभाग्य की बात है कि भाई Deep Shresth जी ने एक ऐसे विषय को लिया है और बिहार के virasat को क्रमवार और अपने सीरियल के माध्यम से आगे बढ़ा रहे हैं। तो आगे भी हम लोग श्राद्ध के विषय में जब आवश्यकता होगी कुछ विशेष बातें की जाएगी। मैं virasat सीरियल के निर्माता भाई Deep Shrestha जी को इस पुनीत कार्य के लिए हृदय से धन्यवाद देता हूँ। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम विष्णवे नमः, विष्णवे नमः, विष्णवे नमः।